Welcome back students, science में आज आपका टॉपिक है, festivals, name, F-E-S-T-I-V-A-L-S, festivals, N-A-M-E, name, ठीके बैटी, देखिए, F जो यहाँ पर हमने लिखा, वो कर्सिफ का है, आप इस तरीके से भी लिख सकते हैं, नहीं तो आपको इस तरीके से नहीं आसान लग रहा है, तो आप इस तरीके से भी ल लिख सकते हैं, ठीके बैटा, यह आपको बहुत एजी लगीगा, यह हो गया आपका, F-E-S-T-I-V-A-L-S, festivals, N-A-M-E, name, festival में इस क्या होता है, तियोहार, festivals में में इस क्या हो गया, तियोहारों के नाम, science में आज आप पढ़ेंगे बैटा, festivals नेम में इस अपने तियोहारो के नाम हम कह पहुँआ से तियोहार मनाते हैं, उग के नाम हम यहाँ पर लिखेंगे, तो सबसे पहले हम क्या लिखेंगे, E-I-D, ठीक है, पहले हमें लिखा, E-D, इसके बाद हम क्या लिखेंगे, D-I-W-A-L-I, दिवाली, इसके बाद क्या है, होली, ठीक है, होली के बाद क्या है, लिखेंगे हम, O, N, A, M, O, N, M, इसके बाद क्या है, D, U, W, S, E, H, R, A, E, D, Seherah, ठीकिए, ईद कम होती में का करते हैं, E, D, कि दिन जो है, हम, जो है, सुवा उठते हैं, तो फिर जाते हैं, नमाज परते हैं, उसके बाद एक तूसरे से सब गले मिलते हैं, और पता है, सब के घर में, जो है, से बंथी हैं, से बंथी हैं, और हम सिमया काते हैं यह हो गया इद में उसके बात क्या है दिवाली दिवाली के दिन क्या होता है दिवाली के दिन हम घर की खुब साथ सफाई करते हैं या पर दिवाली से पहले करते हैं उसके रात में दिवाल जिस दिन होती है, उस दिन रात में हम घर्प को जिए उसे सजा देते हैं, हम खुब यह सारे दीपक जलाते हैं, और पठाके भी जलाते हैं, ठीके, तो यह हो गया दिवाली, इसके बाद क्या है? होली, होली में क्या होता है? होली के दिन हम कलर से रंग जो होते हैं, उसे हम खेलते हैं, एक तूसरे को रंग लगाते हैं, और अपने बड़ों का आशिरवाद लेते हैं, ठीक बेटा, इसके बाद क्या है? ओ-न-A-M-O-N-A, ठीक है? इसके बाद क्या है? द-U-S-E-H-R-A, दसेहरा है ना? दसेहरे की छुटियां आप सबी की होती हैं, दसेहरे में क्या होता है? इसमें जो है, दसेहरे का मेला लगता है, और क्या होते हैं, रामलीला खेली जाती हैं, यह होता है दसेहरा, ठीक है? तो यह सब आपके festivals हैं, जिनको हम मनाते हैं, ठीक है, तो science में आज आपने festivals ने पढ़ा, इसको आप अपनी copy में बढ़ियां से लिख लेंगे, और जो है, इसको घर पे 2-3 बार, इसकी spelling में तब देखे थोड़ी सी, इसमें spelling थोड़ी जादा है, जैसे यहाँ देखे दर शेह आपको clear हो जाएगी, ठीक है, तो आज की लिख science में इतना ही, इसके बार मिलेंगे हम आपसे, next day